परमात्मा महावीर ने बड़ा अद्भुत शब्द इस्तेमाल किया है, समयज्ञ बनो, समय को जानने वाले बनो। कौन से समय क्या करना चाहिए ये आपको ध्यान होना चाहिए, ये जानकारी आपके पास होनी चाहिए। परमात्मा महावीर ने कहा समयज्ञ बनो, और कहा कि जो समयज्ञ बन जाता है उसकी तीन चीजें बदल जाती है। जो इंसान संसार में समयज्ञ बन जाता है, समय को जानने वाला बन जाता है, समय को समझने वाला बन जाता है, उसकी जीवन में तीन चीजें बदल जाती है। और आपके भी जीवन में तीन चीजें यदि बदल जाए तो समझना आप भी समयज्ञ हो। काले कालम समाय रे, समय को जान लो। कहा पहले नंबर में जो इंसान समयज्ञ होता है उसकी तासीर बदल जाती है। तासीर यानी प्रकृति बदल जाती है, प्रकृति यानी स्वभाव बदल जाता है। आप समय को जानने वाले होगे तो आपका स्वभाव बदल जाएगा। आप किसी के ऊपर क्रोध करके आपका समय नहीं गंवाओगे, आप किसी का बुरा सोच के आपका समय नहीं गंवाओगे, आप किसी की निंदा करके आपका समय नहीं गंवाओगे, आप किसी को दुखी करके आपका समय नहीं गंवाओगे। आपको लगेगा कि सारी जितनी भी चीजें हैं सब में समय गंवाना है, मिलना क्या है। किसी को दुखी करके आपको क्या मिलना है? कुछ नहीं मिलना। किसी की निंदा करके आपको क्या मिलना है? कुछ नहीं मिलना। किसी को परेशान करके आपको क्या मिलना है? कुछ नहीं मिलना। किसी के बारे में बुरा सोच के आपको क्या मिलना है? कुछ भी नहीं मिलना। इसलिए शास्त्रकार भगवंत कहते हैं कि जीवन में समझ लीजिएगा, चेत कर, जाग कर, जान कर आगे बढ़िएगा कि यदि आपके जीवन में धर्म है, आप समय को समझने वाले हो, आप परमात्मा महावीर के मार्ग पर चलने वाले हो, तो आपकी तीन चीजें बदल जाएगी। जो समयज्ञ होता है उसके जीवन की तीन चीजें बदल जाती है। सबसे पहले नंबर में उसकी तासीर बदल जाती है, उसका स्वभाव बदल जाता है। उसको लगता है कि ये सब वेस्ट ऑफ टाइम है, क्यों मैं मेरा टाइम बिगाड़ूं, क्यों मैं मेरा टाइम खराब करूं, क्यों मैं मेरा टाइम बर्बाद करूं, ये सोचकर वो जीवन में आगे बढ़ता है। कहा दूसरे नंबर में यदि आप समयज्ञ हो तो पहले नंबर में आपकी तासीर बदलेगी, दूसरे नंबर में आपकी तस्वीर बदलेगी। कहा कि जीवन में आपका पूरा चित्र बदल जाएगा। अभी जो चित्र लेकर आप बैठे हुए हो या लोगों के मन में आपके प्रति जो चित्र तैयार किया हुआ है, चित्र बनाया हुआ है, वो पूरा का पूरा चित्र बदल जाएगा, तस्वीर बदल जाएगी। समयज्ञ बनना बड़ा जरूरी है, समय को जानने वाला बन-, बनना बड़ा जरूरी है, समय को समझने वाला बनना बड़ा जरूरी है। तस्वीर बदल जाए, ये ताकत समय के भीतर है। और समय की ये ताकत है, समय की ये कमाल है, अच्छे अच्छों की तस्वीर बदल देता है समय।
रंक में से राजा बनाने का काम भी समय कर सकता है और राजा में से रंक बनाने का काम भी समय कर सकता है। और मैं तो कहता हूं कि जीवन में ना आपकी बुद्धि चलती है, ना आपकी शक्ति चलती है, ना आपका परिचय चलता है, ना आपके संबंध चलते हैं, आदमी का बस समय चलता है और कुछ नहीं चलता। आपके मन में गलत फहमी हो तो हटा देना कि मेरी बुद्धि से मैं पैसे कमा रहा हूं। आपके मन में गलत फहमी हो तो हटा देना कि मेरे इतने परिचय है इसलिए मैं पैसे कमा रहा हूं। आपके मन में ये गलत फहमी हो तो हटा देना कि मैं शक्तिवान हूं, मेरे से सब लोग डरते हैं इसलिए मैं पैसे कमा रहा हूं। शास्त्रकार भगवान कहते हैं कि कुछ भी तो नहीं चलता, आदमी का बस समय चलता है और कुछ नहीं चलता। और समय जब सही हो तो कोयले में हाथ डालो तो हीरा निकलता है, और समय जब गलत चल जाए तब हीरा भी कोयला बनने में देरी नहीं लगती। तस्वीर बदल जाए, यानी कि आपका व्यवहार बदल जाए, लोगों के प्रति आपका व्यवहार बदल जाए। समयज्ञ बनने की ये सबसे बड़ी ताकत है। तीन चीजें आपके जीवन में बदलती रहे तो समझना आप समयज्ञ हो। कहा सबसे पहले नंबर में तासीर बदल जाए, दूसरे नंबर में तस्वीर बदल जाए और तीसरे नंबर में तकदीर बदल जाए।
प्रेम भक्ति, आराधना, प्रवचन के अद्भुत संगम से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें GuruPrem Mission की यूट्यूब चैनल को और ताज़ा अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।